PG welcomes you in PG point. Already आप लोगों ने ये खबर बहुत जगह सुन ली होगी। मैं सिर्फ मेन मुद्दों पे बात करना चाहती हूँ जो आपके तीसरे चरण की प्रक्रिया शुरू होने जा रही है। इससे पहले भी आपने देखा होगा कि बिहार की शिक्षक भर्तियाँ आई हैं और बहुत जल्दी में उनकी परीक्षाएं भी हुई हैं, सिलेक्शन भी हुए हैं, ठीक सब चीज़ें हुई हैं। तो पहली बात तो मैं आपको कुछ चीज़ें क्लियर कर देना चाहूँगी कि इस बार जो आपके पचास हज़ार से अधिक पद होंगे, इसमें आपके पीआरटी के भी पद होंगे, ठीक है, जिसमें आपके प्राइमरी और अपर प्राइमरी के भी होंगे, साथ में टीजीटी के भी, भी होंगे और पीजीटी के भी होंगे। यानी कि इसमें बीएड वालों को भी मौका मिलेगा और डीएलएड वालों को भी मौका मिलेगा। जैसे मैम कैसे, हमने कहा जो बीएड एस्पिरेंट्स हैं वो अपना अपर प्राइमरी टीजीटी के लिए अप्लाई कर सकते हैं और जो आपके डीएलएड वाले स्टूडेंट्स हैं वो अपने लिए अप्लाई कर सकते हैं। दूसरी चीज़, क्या मैम इसमें जो हम लोग अगर थर्ड सेमेस्टर में हैं या हम लोग फोर्थ सेमेस्टर में हैं या हम लोग सेकेंड सेमेस्टर में हैं अपने बीएड डीएलएड जो भी टीचिंग कोर्स कर रहे हैं, तो क्या हम लोगों को एलिजिबिलिटी होगी, क्या हम लोग इसमें फॉर्म फिल कर पाएंगे? तो देखिए ये बहुत मुश्किल है कह पाना कि अपीयरिंग स्टूडेंट जो बीएड डीएलएड वाले हैं उनको ये लेंगे या नहीं, क्योंकि इनका पूरा नोटिफिकेशन अभी नहीं आया है। लेकिन संभावनाओं के आधार पर अगर मैं ये बात कहूँ तो हो सकता है कि जिनका रिजल्ट, जिनका पेपर हो चुका हो फोर्थ सेमेस्टर में, समझिएगा बात को, जिन अभ्यर्थियों का फोर्थ सेमेस्टर का पेपर हो चुका हो उनका जो रिजल्ट आना केवल अगर बाकी है तो वो बच्चे यहाँ पर एलिजिबल होने चाहिए, है ना, जितना मेरा अपना पॉइंट ऑफ व्यू कह रहा है। क्योंकि भाई रिजल्ट, क्योंकि आप पेपर तो दे ही चुके हैं, आपका रिजल्ट आना है और ये कंडीशन ये दे सकते हैं कि रिजल्ट में अगर आप पास हैं तो ही आप मान्य होंगे, अदरवाइज आउट हो जाएंगे, बस ये हो सकता है। लेकिन जो बच्चे फोर्थ सेमेस्टर का एग्जाम दे चुका है वो एलिजिबल होने चाहिए मेरे हिसाब से। बाकी क्या मैम सीटेट अपीयरिंग मान्य होगा? बहुत ज़्यादा पूरी संभावनाएं हैं कि सीटेट अपीयरिंग वाले बच्चे भी इस वैकेंसी के लिए मान्य होंगे। देखिए ये पटना शिक्षक बहाली को लेकर के बहुत बड़ी खबर आ चुकी थी कि शिक्षक बहाली फेज थ्री को लेकर के एक्शन में एसीएस के के पाठक जी अधिकारियों को दिया विज्ञापन का प्रारूप तैयार करने का निर्देश। पैंसठ हज़ार सीटों पर निकलेगी बहाली। अब आप बाकी जो पूरा जब इनका वो आ जाएगा, लगभग जो एक माना गया है कि कब से कब तक चीज़ें हो सकती हैं, तो देखिए आवेदन ये फरवरी में ले लेंगे, परीक्षा ये एक महीने के अंदर अगर करवाना चाहेंगे तो मार्च तक करवा सकते हैं, ठीक है। बीएड डीएलएड जिनको फोर्थ सेमेस्टर का एग्ज़ाम हो चुका है उनको मौका मिलने की संभावना है, जो अभी कर रहे हैं उनको नहीं है, दोनों बातों में डिफरेंस है, ठीक है। स्टेट अपीयरिंग को मौका मिलेगा, जो ऐसे स्टेट अपीयरिंग का मतलब जिन्होंने पेपर ऑलरेडी फिल कर रखा है, जिनका पेपर लगा हुआ है। हालांकि कैलेंडर जब इनका जारी हो चुका था, अगस्त में पेपर होना था, लेकिन इन्होंने अपने कैलेंडर के हिसाब से भी नहीं चला। और अगर ये बात है तो नो डाउट कि ये क्या मैम एग्ज़ाम करवा लेंगे, तो डेफिनेटली करवा लेंगे, आप ये याद रखिएगा। देख लीजिए यहाँ पर भी T R E three point O को लेकर के A C S K K Pathak ji sir action में, अब जल्द होगी शिक्षक भर्ती फिर से, ठीक। अब अब बात यह है कि जब बिहार वाले वैकेंसी आएगी तो उसमें जो आपके 2.0 की टीआरई की वैकेंसी थी उसमें जो रिक्त पद रह गए हैं उनको भी इंक्लूड कर लिया जाएगा। तो लगभग हम लोग मान सकते हैं कि पैंसठ से अड़सठ हज़ार के आसपास ये भर्ती प्रक्रिया पूरी होने की प्रबल संभावनाएं हैं। सारा खेल आपको भी पता है चुनाव से संबंधित होता है, है ना। इतने समझदार तो आप भी हैं। आप अपनी तैयारी में लग जाओ। कैसे मैम तैयारी करें? केवल और केवल आपको दो काम अभी करने हैं। एक तो आपको अपना सब्जेक्ट मजबूत करना है जिससे आप फॉर्म फिल करना चाहते हैं अगर आप बीएड वाले हैं। आपको पढ़नी है एनसीईआरटी प्लस जितनी भी ये टीआरई 1 और 2.0 वाली जितने भी प्रीवियस ईयर पेपर हैं वो आपको पहले सबसे पहले उनका एनालिसिस करना है और देखना है कि कहाँ से क्वेश्चन ज़्यादा पूछा जा रहा है, क्या चीज़ें हैं, उनको एनालिसिस और साथ में एनसीईआरटी की किताबें। आप अभी से इतना पढ़ना शुरू कर दीजिए। और क्योंकि पेपर जल्दी होना है तो आप, आपको भी पता है कि एकदम जिनकी तैयारी है, जो ऑलरेडी प्रीवियस पेपर दे चुके हैं, उनका इस बार वैसे भी अच्छी तैयारी होगी और एक्सपीरियंस मायने रखता है। तो आपको क्या करना है, अपनी तैयारी को बहुत बेहतर बनाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लेना है। धन्यवाद। और हमारे social media account PG point official से भी जुड़ जाइएगा। धन्यवाद।